नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रक्षा मंत्रालय में निकली हुई बम्पर भर्ती के बारे में। दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से आपकी ऑफिशियल वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। ऑल इंडिया लेवल की ये भर्ती रहने वाली है। इसमें मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको बता दूं कि जो भी दसवीं पास और बारहवीं पास कैंडिडेट्स हैं उनके लिए ये वैकेंसी रहने वाली है। आवेदन ज़रूर कीजिएगा। अब आपको पूरा डिटेल में इस वीडियो में सिलेक्शन प्रोसेस, अप्लाई कैसे करना पड़ेगा, आपका एज लिमिट का क्राइटेरिया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सारा डिटेल में बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे बिना किसी देरी के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों रक्षा मंत्रालय में आपकी बम्पर भर्ती आ चुकी है। ग्रुप सी के पदों पे आपकी ये जो वैकेंसी निकली है उसके लिए आपको बता दूं कि जो ऑनलाइन आवेदन मांगे जा रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी दस हज़ार दो सौ पच्चीस रहने वाली है। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं लास्ट डेट से पहले पहले। अब आगे हम आपको बताने वाले हैं कि जो भी एलिजिबल कैंडिडेट्स है उनके लिए क्या क्या क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है, जैसे कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस, आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या रहने वाला, पूरा डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे आपका पोस्ट का नाम, कौन कौन सी पोस्ट पर आपकी वैकेंसी निकल चुकी है। स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के पदों पे आपकी वैकेंसी निकली है, एल डी सी के पदों पे आपकी वैकेंसी निकली है, यू डी सी की आपकी वैकेंसी रहने वाली है, सफाई वाला, मैसेंजर और हेल्पर के पदों पे आपकी वैकेंसी निकल चुकी है जो कि ऑल इंडिया लेवल की रहेगी। पे स्केल की अगर हम बात करें तो आपको बता दूं कि यहाँ पे स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के लिए लेवल फोर का पे स्केल रहने वाला है। पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार रुपये आपका पर मंथ सैलरी दी जाएगी। यू डी सी के पोस्ट के लिए भी आपका सेम रहेगा, पच्चीस हज़ार से लेकर के इक्यासी हज़ार रुपये पर मंथ। एल डी सी के पोस्ट की अगर हम बात करें तो लेवल टू का पे स्केल रहेगा उन्नीस हज़ार से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ। सफाई वाला लेवल वन का पे स्केल रहेगा अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ। मैसेंजर और हेल्पर की पोस्ट के लिए भी सेम पे स्केल रहेगा अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ। इसके अलावा दोस्तों एज लिमिट का क्राइटेरिया अगर हम देखें तो आपको बता दूं कि स्टेनोग्राफर की पोस्ट के लिए अट्ठारह से सत्ताईस साल का, यू डी सी की पोस्ट के लिए अट्ठारह से सत्ताईस साल का, एल डी सी की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल का एज लिमिट का क्राइटेरिया रहने वाला है। दोस्तों सफाई वाले के पोस्ट के लिए अठारह से चालीस वर्ष का एज लिमिट का क्राइटेरिया रहेगा, मैसेंजर के पोस्ट के लिए अठारह से चालीस साल का और हेल्पर के पोस्ट के लिए अठारह से पैंतालीस साल का आपका एज लिमिट का क्राइटेरिया रखा गया है। ये तो हो गया आपका एज लिमिट का criteria. Selection selection process, apply mode का बारे में भी हम जान लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अप्लाई मोड। आपका ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे किया जाएगा, ऑफलाइन आवेदन आपके स्वीकृत नहीं होंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर हम बात करें तो दस हज़ार दो सौ पच्चीस पद आपके रहने वाले हैं। दोस्तों आगे हम बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो आपको बता दूं कि जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट है बारहवीं पास और दसवीं पास वो इस वैकेंसी के लिए आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस आपके यहाँ पे स्पेसिफाइड नहीं की गई है क्योंकि यहाँ पे अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग आपके यहाँ पे फीस लगने वाली है, इसलिए जैसे ही आप आवेदन करोगे तब आपको वहाँ पे फीस बताई जाएगी। अप्लाई कैसे करना पड़ेगा इसके लिए आपको बता दूँ कि लास्ट डेट आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की उनतीस सितंबर रहने वाली है। अदर मोड आपके यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं होंगे, इसलिए आपको ऑनलाइन आवेदन ही करना पड़ेगा। सिलेक्शन प्रोसेस आपका बता दूं कि रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट और इंटरव्यू टेस्ट के बेसिस पे कंडक्ट होगा। आपका जो भी सिलेक्शन होगा आपका फाइनली इंटरव्यू बेसिस पे होने वाला है। आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, उसके बाद में फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ये आपका पूरा प्रोसेस मैंने बता दिया है। उनतीस सितंबर लास्ट डेट रहने वाली है, आवेदन जरूर कीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।